नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आज कोडरमा में 443 करोड़ की देंगे सौगात। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मंगलवार को कोडरमा आएंगे। वे यहां आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में शामिल होने पहुंच रहे हैं। कार्यक्रम जिला मुख्यालय स्थित बांगीटांड स्टेडियम में आयोजित किया गया है। कार्यक्रम को लेकर आयोजन स्थल पर व्यापक तैयारी की गई है। मुख्यमंत्री कार्यक्रम के माध्यम से जहां आम लोगों को विभिन्न सरकारी योजनाओं का लाभ देंगे, वहीं इसके साथ ही 123 करोड़ इक्यासी लाख छत्तीस हजार तीन सौ तीस रुपए की कुल 175 योजनाओं का उद्घाटन व 309 करोड़ अट्ठाईस लाख ग्यारह हजार तीन सौ छः रुपए की कुल 19 योजनाओं का शिलान्यास भी करेंगे। इसमें मुख्य रूप से कोडरमा में बना इंडोर स्टेडियम, उत्पाद विभाग का कार्यालय व अन्य योजनाएं शामिल हैं। यही नहीं, इस कार्यक्रम के माध्यम से उन्नीस हजार तैंतीस लाभुकों के बीच दस करोड़ उनचास लाख बासठ हजार एक सौ तीस रुपये के परिसंपत्ति का वितरण भी किया जाएगा। पहले कोरोना ने बर्बाद किया, अब विपक्ष षड्यंत्र रच रहा है। सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि हमारी सरकार आपके घर तक विकास योजनाओं को पहुंचाने के लिए कटिबद्ध है। चार साल में पहले कोरोना के कारण दो साल बर्बाद हुआ और इसके बाद जब विकास का काम करना शुरू किया तो विपक्ष के लोग षड्यंत्र रच रहे हैं। सरकार हमारी बनी नहीं कि गिराने की बात की जाने लगी। जब भी विकास करने के लिए हम आगे बढ़ते हैं और केंद्र सरकार से बकाया राशि मांगते हैं तो हमारे पीछे सीबीआई को लगा दिया जाता है। ये बातें मुख्यमंत्री ने सोमवार को गिरिडीह के झंडा मैदान में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में कही है। उन्होंने कहा है कि झारखंड में कोल इंडिया कमाई कर रही है, लेकिन हमारा बकाया एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए नहीं मिल रहा। अगर हमें यह राशि मिल जाती है तो हम हर गरीब को आवास रोजगार देते जो नहीं दे पा रहे। यदि यह राशि मिलती तो ग्यारह सौ के स्थान पर पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर लोगों को देते। वहीं राज्य में पंद्रह हजार गुणवत्तापूर्ण स्कूल खोलते और दस लाख से भी ज़्यादा सरकारी पदों पर बहाल करते। झारखंड के अनुबंध कर्मियों ने राजभवन के समक्ष किया विरोध प्रदर्शन। झारखंड की राजधानी रांची के राजभवन के समक्ष सोमवार को अनुबंध कर्मियों की भीड़ उमड़ पड़ी। उन्होंने सीएम हेमंत सोरेन से सेवा नियमितीकरण समेत ग्यारह सूत्री मांगों को लेकर विरोध प्रदर्शन किया। प्रदर्शन करने वालों में आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, जल सहिया, स्वास्थ्य सहिया समेत अन्य अनुबंध कर्मी शामिल थे। उन्होंने सरकार से आग्रह किया है कि उन्हें वादे के अनुसार सुविधाएं दी जाए। झारखंड के सभी 24 जिलों से आए पैंतीस हजार जल सहिया, चौवालीस हजार स्वास्थ्य सहिया, अस्सी हजार आंगनबाड़ी सेविका सहायिका, चार हजार पशुपालन, पाँच हजार पशुपालन कर्मी, बीस हजार लघु कर्मी एवं पंद्रह हजार अनुबंध पर कार्यरत एएनएम एमपीडब्ल्यू कर्मियों ने राजभवन के समक्ष सोमवार को धरना प्रदर्शन किया। प्रदर्शन कर्मियों की संख्या काफी अधिक थी।
तीन गोल्ड के साथ Jharkhand की सरिता बनी साइकिलिस्ट ऑफ द चैंपियनशिप. भारतीय साइकिलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया और Jharkhand साइकिलिंग संघ के संयुक्त तत्वावधान में खेलगांव रांची के सिद्धू कानू वेलोड्रम स्टेडियम में पचहत्तरवां सीनियर महिला एवं पुरुष, बावनवां जूनियर, अड़तीसवां सब जूनियर बालक व बालिका राष्ट्रीय ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप का समापन हुआ। प्रतियोगिता में तीन स्वर्ण पदक के साथ Jharkhand की Sarita Kumari best women cyclist of the championship बनी है। वहीं तीन स्वर्ण एक रजत के साथ राजस्थान के खेताराम पुरुष वर्ग में चैंपियन बने हैं। वहीं छियासी पॉइंट्स के साथ रेलवे ओवरऑल चैंपियन बना। वहीं राजस्थान तिहत्तर पॉइंट के साथ उप विजेता बना। सीनियर में रेलवे विजेता और राजस्थान उप विजेता, जूनियर में राजस्थान विजेता और तमिलनाडु उप विजेता, सब जूनियर और यूथ में राजस्थान विजेता और मणिपुर उप विजेता बना है। चक्रवाती तूफान मिचौंग का Jharkhand में भी दिखेगा असर। चक्रवाती तूफान मिचौंग का आंशिक असर Jharkhand पर भी पड़ेगा। इसके प्रभाव से 6 और 7 दिसंबर को मुख्य रूप से पूरे राज्य में बादल छाए रहने के साथ हल्के से मध्य बारिश की संभावना है। इस अवधि में राज्य में न्यूनतम तापमान सामान्य से 2 से 3 डिग्री सेल्सियस अधिक रहेगा। इस दौरान आसमान में बादल छाए रहने के कारण अधिकतम तापमान भी सामान्य से कम रहेगा। वहीं मौसम केंद्र के मुताबिक चक्रवात मिचौंग पश्चिम मध्य दक्षिण पश्चिम बंगाल की खाड़ी और दक्षिण आंध्र तट, उत्तरी तमिलनाडु तट पर भीषण तूफान में तब्दील हो गया है। यह उत्तर की ओर बढ़ रहा है और मंगलवार दोपहर मछलीपट्टनम और किन्नलोर के बीच टकराएगा और गंभीर चक्रवाती तूफान में तब्दील हो जाएगा। उस समय उसकी गति 90 से 100 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। रांची में रोड कंस्ट्रक्शन कंपनी की साइट पर अपराधियों ने बोला धावा। रोड कंस्ट्रक्शन कंपनी की साइट पर हथियारबंद अपराधियों ने धावा बोला और एनएच तेईस का चौड़ीकरण कार्य करा रही कंपनी के दो वाहनों को आग के हवाले कर दिया है। वहीं घटना के बाद कंपनी के कर्मियों में दहशत है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। बता दें, रांची जिला के बेडो थाना क्षेत्र के पोकोलो ढोढ़ा के समीप अज्ञात हथियारबंद अपराधियों ने रांची गुमला मार्ग एनएच तेईस का चौड़ीकरण का काम कर रही आरकेडी कंपनी के दो वाहनों को फूंक दिया है, जिसमें टेंडम रोलर 20 पूरी तरह से जलकर राख हो गया। वहीं दूसरा वाहन पीटीआर दो आंशिक रूप से जला है। कैदी के फरार होने के बाद रांची एसएसपी ने किया रिम्स का निरीक्षण। पिछले दिनों रिम्स के कैदी वार्ड से एक कैदी के भागने के बाद पुलिस विभाग पर कई सवाल उठ रहे हैं। इसे लेकर सोमवार को रांची एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा ने रिम्स के कैदी वार्ड और विभिन्न जगहों का निरीक्षण किया है।
निरीक्षण के बाद रांची एसएसपी ने रिम्स अधिकारियों को सुरक्षा में कोई कमी न हो, इसके लिए कई दिशा निर्देश दिए। निरीक्षण के बाद रांची एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा ने कहा है कि रिम्स में पुलिसकर्मियों के रहने की व्यवस्था अच्छी नहीं है, इसलिए कई बार पुलिसकर्मी तनाव में आ जाते हैं और गलतियाँ कर बैठते हैं। उन्होंने कहा है कि रिम्स के अधिकारियों से बात हुई है, ऐसी व्यवस्था बनाई जाएगी जिससे पुलिसकर्मियों को थकान महसूस न हो और वे ऊर्जा के साथ रिम्स में सुरक्षा बहाल कर सके। बोकारो होमगार्ड भर्ती में 550 से अधिक अभ्यर्थियों ने लगाई दौड़। बोकारो सेक्टर चार स्थित मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम में गृह रक्षकों होमगार्ड के चयन की प्रक्रिया के सातवें दिन सोमवार को गैर तकनीकी शहरी के पुरुष व महिला अभ्यर्थियों की शारीरिक दक्षता व लिखित जांच परीक्षा हुई। इस दौरान 550 से अधिक पुरुष व महिला अभ्यर्थियों ने दौड़ लगाई। इसमें काफ़ी संख्या में अभ्यर्थी सफल हुए हैं। इसके बाद अभ्यर्थियों की हाइट व चेस्ट जांच हुई। गृह रक्षक कमांडेंट रवि कुमार कोजूर ने बताया है कि भर्ती प्रक्रिया पूर्ण रूप से पारदर्शी और काबिलियत पर निर्भर है। उन्होंने सभी अभ्यर्थियों से अपील की है कि किसी भी दलाल के चक्कर में न पड़े। बताया है कि 5 दिसंबर को बहाली प्रक्रिया में भी गैर तकनीकी शहरी के पुरुष व महिला क्रमांक संख्या ग्यारह हजार पाँच सौ एक से क्रमांक संख्या तेरह हजार छः सौ चौवन तक के अभ्यर्थी शामिल होंगे। धनबाद जेल गोलीकांड को लेकर बोकारो पुलिस अलर्ट। धनबाद जेल में गैंगस्टर अमन सिंह की हत्या के बाद बोकारो पुलिस अलर्ट मोड पर है। रविवार को रात से ही विशेष चौकसी बरती जा रही है। एसपी प्रियदर्शी आलोक के निर्देश पर चास जेल की सुरक्षा में जुटे जवानों से मिलकर सार्जेंट मेजर एसडीपीओ पिडरा जोरा थाना प्रभारी ने विशेष चौकसी के निर्देश दिए हैं। चास जेल के बाहर पुलिस बल के जवान व अंदर जेल प्रशासन की तरफ से लगातार निगरानी की जा रही है। बंदियों पर भी कड़ी निगाह है। बोकारो के विभिन्न सेक्टरों में दर्जनों आवास खाली हैं। ऐसे में बंद खाली आवासों पर भी पुलिस अधिकारियों को विशेष नजर रखने का निर्देश दिया गया है। पेट्रोलिंग के दौरान मिलने वाले संदिग्ध से कड़ी पूछताछ करने को कहा गया है। वहीं सिटी डीएसपी कुलदीप कुमार लगातार समीक्षा करेंगे। ग्रामीणों के द्वार तक पहुंच रही हमारी सरकार, मंत्री रामेश्वर उरांव। मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव लोहरदगा जिले में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में शामिल हुए। इस क्रम में लोहरदगा नगर क्षेत्र के वार्ड नंबर नौ, चौदह, पंद्रह के अंतर्गत खादगड़ा मैरिज हॉल कार्यक्रम में उपस्थित होकर उन्होंने कहा है कि आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का तीसरा चरण पूरे राज्य के विभिन्न पंचायत और वार्ड में शिविर लगाकर आयोजन किया जा रहा है। जनता के द्वार तक पहुंचकर विकास कार्यों से अंतिम व्यक्ति को जोड़ने का काम कर रही है और उनके सारे समस्याओं का समाधान एवं विभिन्न सरकारी योजनाओं का लाभ इस शिविर के माध्यम से दिया जा रहा है।